नमबर वन पुदीने में कई और से दी गुण होते हैं इसकी ताश्री, कंडी होने के कारण या पेट के विकारों को ठीक करने में अधिकुप्योगी है पुदीना हमारे वजन को कम करने में भी मदद करता है पुदीने की कई ताजी हरी पत्तियां की चट्नी, खाने और पुदीने की पत्ती की चाय नियमित से वजन कंड्रोल होता है इससे मोटापा कम करने में मदद मिलती है नमबर टू, गाजर और कई तरीके से खा सकते हैं गाजर में कई तरह के विटैमिन होते हैं गाजर खाने से निजात मिलती है भोजन में गाजर के नियमित उप्योग से हमारे बेट की चर्वी कम होने लगती है नमबर थी, भोजन के बाद माउट फ्रेशनल के रूम में अकसर लोग सौफ का इस्तमाल करते हैं सौफ हमारे पाचन प्रक्रिया में मदद करता है इसके नियमित सेवन से वजन कम करने में मदद मिलती है साथ ही, सौफ आखों की रॉस्ति, अस्तमा और कॉलेस्टरॉल के इलाज में भी फाइदेमन होती है वजन कम करने के लिए सौफ को पानी में डालकर 10 मिनट उबालना होता है इसके बाद इसे छान कर पीने से वजन कम करने में मदद मिलती है इसके बहतर परिणाम के लिए 3 मेने तक सौफ को पानी में इसी तरह से पिए नमबर 4 पपीता कई तरह के विटामिन और पोशक ततों से भरपूर होता है यह पाचन तंत्र को मजबूत करता है साथ ही इसके नियमित सेवन से सरीर में मौजूद अंतरिक चर्वी को कम किया जा सकता है पपीते में मौजूद फाइबर अंतरिक बेट को कम करने और बोडी को डीटेक्स रखने में मदद करता है नमबर 5 दही के नियमित इस्तिमाल से मुटापा कम करने या वजन घटाने में मदद मिलती है ये फैट को बर्न करने का काम करता है दही को अपने रोजाना लंच और डिनर में शामी करें दही में प्रोबायोटिक्स होता है जो पाचन तंतर को दुरुस्त रखता है और मेटापॉलिजम को बहतर बनाने में मदद करता है चोटी पीपल कई बिमारियों के इलाज में काम आती है सर्दी खासी में इसे सहत के साथ लेने से आराम मिलता है इसके नियमित इस्तमाल से मोटापे को कम किया जा सकता है इसके लिए आप इसके बारिक चून को कपड़े से छान कर रख लें अब इस शून को 3 ग्राम मात्रा में नियमित रूप से सुबह के समय छास के साथ लेने से बेट के हास पास जमाचर भी कम होने लगती है नमबर 7 डाइट में फलो और सबजियों को नियमित रूप से शामिल करना चाहिए आपको कई फैदे पहुचा सकता है फलो और सबजियों के इस्तमाल से वजन कम करने में मदद मिलती है इनमें बहुत कम मात्रा में कैलरी होती है जो मोटापे को कम करने में मदद करती है नमबर 9 आवला और हल्दी आवला और हल्दी के इस्तिमाल से वजन कम करने में मदद मिलती है इसके लिए दोनों को सामान मात्रा में लें और इसे पीस कर इसका चूर बना ले अब इस चूर को छार्ज के साथ नेमित रूप से लेने से कुछ दिनों में ही वजन कम होने लगता है 10. खाने में उपर से घरी मिर्च या काली मिर्च को शामिल करें इसके कई फायदे हैं इससे वजन भी कम किया जा सकता है मेर्च में कैपसाइसिन नामक तत्थू होते हैं जिनसे भूख कम लगती है और उर्जा की खबत होती है इससे तेजी से वजन कम होने लगता है 11. इस्टॉबिरी इस्टॉबिरी बेनिफिट्स में बढ़ते वजन को कम करना भी क्या मिल है दरसल इसमें स्वास्त संबंदी, कई समस्याओं में राहत पहुशने वाले गुण के साथ ही वजन कम करने वाले प्रभाव भी पाया जाता है 12. मालती की जड़ और छाच इसके लिए मालती की जड़ो को अच्छी तरह से पीस ले इसके बाद इससे शहत के साथ मिला कर खाने से वजन कम होता है पाउडर को लेने के बाद छाच पीने से यह अधिक फायदा करता है 13. सलाट में काली मिर्च और नमक का व्योग तमाटर और प्याच की सालात को काली मिर्च और नमक डाल कर खाने से वजन कम करने में मदद मिलती है इससे सरीर को विटैमिन C के आईरन, पोटेशियुम, लाइकोपीन और लिूटीन मिलता है इन्हें खाने से पेट जल्दी भर जाता है 14. सहथ रोजाना नीमित रूप से सुबह एक गिलास थंडे पानी में दो चम्मस सहद मिलाकर पीने से कमर और पेट की चरवी कम होने लगती है 15. कीवी वजन कम करने वाले सुपरफूर है कीवी विटैमिन C, विटैमिन E, फॉलेट और फाइबर से भरभूर होता है कीवी के बीच खाने के पाचन में तेजी से मदद करते हैं इनमें अग गुंशिल फाइबर पाया जाता है वही हरे भाग में गुंशिल फाइबर पाया जाता है जो आपके पेट को लंबे समय तक भरा हुआ रखता है खाने या मीठे की क्रेविन होने पर आप कीवी का सेवन कर सकते हैं इससे पहली पेट भी कम होता है इससे आप अपने सुबह के नास्ते या साम के स्नेक्स में सामिल कर सकते हैं नमबर 16 संतरा आपके वजन घटाने वाले फूट्स में सबसे अच्छा फल है वो इसलिए क्योंकि इसे खाने के बाद आपके ज्यादा क्यलरी बन होती है नमबर 17 करेला की सबसी खाने से वजन कम होता है इससे कॉलेस्टरॉल का लेवल भी कम होता है करेले का जूस डापटिस के रोगियों के लिए बेहत फायदिमन होता है करेले के अलावा मुटापा कम करने के लिए सहजन का नियमित इस्तिमाल किया जा सकता है ये वजन कम करने में मदद करता है नमबर 18 चीनी का सेवन कम से कम करें ये आपके द्वारा खाये गए एक प्रकार का जहर भी होता है जो आपके सरीर के लिए बहुत ही जादा हानिकारक हो सकता है चीनी से आपका मुटापा भी बढ़ता है इसलिए आपको इसका सेवन या तो ब्राउन सुगर में रिप्लेस करना चाहिए या इसका सेवन बहुत ही कम करना चाहिए अक्सर बाहर की खाने में अधिक तेल का उप्यों होता है ये अधिक कैलोरी वाला खाना होता है जिससे मुटापा बढ़ता है और वजन में भी प्रभाव पढ़ता है बूक लगने पर सलाद का सेवन गरे हर मील में हरी सबजी और सलाद जरूर ले ये आपको लंबे समय तर भरा हुआ महसूस रखेगा और सरील में विटैमिन और मिनरल की कमी की पूर्ती होगी 21. कॉफी में पाये जाने वाले कैफीन आपके मेटापॉलिजम को बढ़ाता है और इसके आपका वजन कम होने में मदद मिलती है कॉफी पीने से 10 से 29 परसंट तेजी से फैट बन होता है 22. पानी आपकी वजन कम होने में मदद कर सकता है ये आपके मेटापॉलिजम को लगबग 24 से 30 परसंट अधिक बढ़ा सकता है यदि आप खाना खाने से 1 या 3 गिंटे पहले पानी पीते हैं उससे आपकी कुछ कैलोरीज बन होने में मदद मिलेगी 23. रात में सोते समय दो इलाइची खा कर गरम पानी से वजन कम करने में सहता मिलती है इलाइची पेट में जमा फैट को कम करती है 24. एक गिलास पानी में एक चमस सेट का सिर्का और एक चमस निबू का रस मिलाकर सेवन करें इनमें मौजूद पैक्टिन फाइबर से पेट को लंबे समय तक भरा होने का ऐसास होता है ये लीवर में जमे फैट को घटाने में मदद करता है 25. सुबे का बोजन भारी 26. जब खाना पज जाए और तेजी से भूक लगे तभी अगला भोजन करना चाहिए बोजन समय पर करना चाहिए और जितनी भूक हो उससे थोड़ा कमी खाना चाहिए खाना खुब चबा चबा कर खाना चाहिए ये वजन कम करने का काफी अच्छा उपाय है 27. ठाना कभी न छोड़े दिन भर में तीन बार जरूर भोजन करें अगर आप तीनों समय के भोजन में से किसी एक बार का भोजन छोड़ देते हैं तो इसका नतीजा ये होता है कि आप अगली बार के भोजन में अधिक कहार का सेवन करते हैं और इसकी वज़य से वजन बढ़ता है 28. नास्ता जरूर करें दिन भर की सारे रिक्रिया करने के लिए सरीर को उठचा की आवज सकता होती है जो कि बिना नास्ते के संभव नहीं है 29. फल हेल्दी डाइट का एक अनिवाय हिस्सा है जो की बजन घटाने में भी हेल्फ कर सकते हैं ध्यान रखे कि फलो को जूस की बजाए पूरी खाये तो आपको ज्यादा फाइदा हो सकता है 30. गेहू के आटे से बने हुए फूट्स का जैसे की रोटी का सेवन अधिक करना चाहिए या चावल और चावल से बने फूट्स का सुवन कम करना चाहिए 31. सरीर में पानी की कमी से भी आपको भूप महसूस होती है ऐसे में कई लोग पानी पीने की बजाए कुछ खा लेते हैं जब भी आपको भूप महसूस होती है तब ये ग्लास पानी पी ले रोजाना सुवे गुलबुना पानी करें और फिर उसमें एक निपुनी चोड़कर पी जाए इससे आपको पतला होने में मदद मिलेगा 32. रोजाना वॉकिंग करें मोटाबे को कम करने का सबसे आसान तरीका है आप रोजाना पैदल चलते हैं तो इससे आपका सरीर हमेशा फिट रहता है रोजाना लगबख 30 मिनट पैदल चलें मोटाबे को कम करने के साथ साथ आपके स्वस्त के लिए लाबदायक होता है नमबर 33 वजन पाने के लिए आप मेथी के चूण का उपयोग कर सकते हैं और सुबह उठकर खाली पैट पानी के साथ भी सेवन करें इससे भी आपको फायदा मिलेगा इसके अलावा आप मेथी के दानों को रात भर भी होकर रखें और सुबह उठकर खाली पैट उनका सेवन करें नमबर 34 हमेशा अपने आप को व्यस्त रखें खाली समय में भी चोटे मुटे काम करते रहें अपने को व्यस्त रखने से भी आप स्लीम हो सकतें ऐसे में ज्यादा खाना नहीं खाया जा सकता इसलिए खुड को जरूर व्यस्त रखें नमबर 35 रात को तांबे के बरतन में पानी को भर कर रख लें और सुबह उठते ही इस पानी को पीए और फिर थोड़ी देर तहल कर सौच जाए यह आपकी कप्स को दूर करेगा और बेट से सम्मंदित रोगों को भी दूर करेगा 36 फिट और स्लिम रहने के लिए आपको एकसरसाइस करने की बहुत जरूरत होती है एकसरसाइस को हलके में नहीं लें क्योंकि खाने को पचाने और अपने आपको बिजी रखना बहुत जरूरी है तकि आपके सरीर में मोटापा नहीं बढ़ सके 37 दालचीनी वजन कम करने में मदल करती है इस तरह की चाय बनाने के लिए एक ब्लास पानी गरम करें गुनबुने पानी में दो दालचीनी का तुपड़ा एक चंमत सहद मिलाए अच्छी तरह मिलाए और विसरण को चान ले रोज सुबह खाली पेट दालचीनी और सहत का पानी पिए 38 पतले होने के लिए हमें तही, लौकी, करेला, सलाथ, सहत, गरम पानी और उनी चीजों का सेवन करना चाहिए जिससे स्वास्त पर अच्छा असर पड़े और फैट भी ना बढ़े 39 पपीता वजन कम करने के लिए पपीता एक बहतरी पल है पपीते में अच्छे मात्रा में फाइबर और अंटी ऑक्साइडेट्स होते हैं जो हमारे सरीर के लिए बहुत फाइदेमन हैं पपीता की खास बात है यह हमारी पाचन के लिए को ठीक रखने में मदद करता है पपीता खाने से मेटापॉलिजम भी बढ़ता है इसलिए जब भी आपको भूख लगे आप एक बाउल पपीता खाले इससे आपको तुरंट एनरजी मिलेगी अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो दस दिन सुबह साम खाली पेट एक ताजे पान के पत्ते में पांच साबुत काली मिर्च रखकर खाएं फिर एक बिंटे तक कुछ भी ना खाएं इस वीडियो में बताई के जानकारी एक सामानिकार के लिए हैं किसी भी विमारी से तुरित होने पर अपने डॉक्टर से सला ले कर ये नियम को अपनाएं तो फ्रेंट्स आज की वीडियो में बस इतना ही आपको मेरी ये टिप्स कैसी लगी मुझे कॉमें बॉक्स में जरूर बताना और ऐसी टिप्स और टिक की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और हाँ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें और अपने फैमिली और फ्रेंस के साथ जरूर शेयर करें साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके और पे क्लिक करें ताकि जब भी मैं निव वीडियो अप्लोड करूं तो आप तक नोटिफिकेशन पहुच जाए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई